दोस्तों स्वागत है आपका आपने परिवार केडियर अप्रेट बाइंजीनर में मैं हुर उन्जन राज उम्मिद करता हूँ आपसे बेतर होंगे तरीके से कर रहे होंगे सभी भाईओ का सभी दोस्तों का स्वागत है दोस्तों आज हम पात करने वाले हैं जो बंपर भरती में ही भाबा आताविक रिशर्च सेंटर में यानि कि भाबा परमण अनसंधान के दर में उसके उसके अगर आप लोग नए हैं आप लोगों नोटिफिकेशन का वीडियो नह नहीं मिलेगा सभी के लिए यहां पर बेहतरीन वेकेंसी है टोटल नमबर आप पोश्ट है 4374 तो आज हम लोग देखेंगे एक्जाम पैटन क्या है सेलेक्शन प्रोसीजर क्या होने वाला है अलग-अलग पोश्ट के लिए और सिलेबस आपका खुलिक क्या हो सकता है सिलेबस करना पर ना पर आपको सारी चीज़ें करनी होती ठीक है अब आईए देखिए चलते हैं यहां पर सबसे पहले देखते हैं आप सेलेक्शन की तरफ तो सिलेक्शन मैथलोजी है पहला क्या है आपकी जो पोर्स धी चरेणिंग ऑफिसर सीखी जि से यहां पर मागए गया था थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं यह ठीक है जो बीटेक कंडिडेट थे उनसे वागए गया था इनका सेलेक्शन देखो टोटली क्या होना है इंटर्वी के बेसिस पर होना है इसका जो आपका टेक्निकल आफिसर सी की पोस्ट है इसका जो पूरा सेलेक्शन है वो किसकी आधार पर होना है इंटर्वी के आधार पर देन अगर आपके आगे बढ़ें तो साइन्टिफिक असिस्टेंट ठीक है एंड आपका स्टाइपनरी टेनिक कैटेगरी वन का जो सेलेक्शन प्रोसेज़स है सबसे पहले इसमें का होना है कंप्यूटर यहां पर दिये जाएंगे यानि कि टोटल पेपर किते नंबर का हो गया 120 नंबर का जो पेपर होगा उसमें आपका एक नंबर की निगेटिव मार्किंग रहेगी यानि कि एक प्रस्ट तीन नंबर का उसके बाद एक नंबर की निगेटिव मार्किंग यानि कि निगेटिव मार्किं हो गई दिन इसके बाद यह वाला जो टेस्ट रहेगा सिर्प मुईंस कहीए लिए स्क्राइब की छाट में करने के लिए बच्चों को चाटने के लिए यह टेश्ट हो सेलेक्षण और देखे लहां पर लिखा है one more detected the syllabus for certain examination will be based on subject at diploma या बीस्सी यानि कि जो आपका ये screen test होगा इसमें पूछा क्या जाएगा अगर आपका बीस्सी है या डिप्लोमा है तो आपका डिप्लोमा में जैसे mechanical है तो प्रस्ण है अब इसके बाद क्या होगा दोज कैंडिडेट क्वालिफाइंग इन स्क्रीन टेस्ट सेल बी सौर्ट लिस्टेट फॉर इंटर्यू जाएगा अब दीखिए आपको एक चीज़ यहां पर ध्यान रखनी है कि भाई इनों ने certificate and retaining category one scientific assistance बीकल कोई भी percentage नहीं दिया इसका मतलब मेरिट तैयार कर सकते हैं याहाँ पर जो बे एक गया है कि भाई 40% आप जो है ले आओगे तो आपका इंटर्यू में सेलेक्शन हो जाएगा जैसा कि स्टाइपंडरी ट्रेली कर्टेगरी 2 में है तो आपको यहां पर प्रयास करना है कि ज्यादा से ज्यादा आपको नंबर लाना है कोई भी इसका वेटेज नहीं मिलेगा की ऊड़ से नहीं दिया गया है अभली तो टेकनीश सिंद्स ट्रेंट की बात करने एस्ट लृसक्र हूं कि जैसे दिक एक प्रॉक्षाम करें आपकर प्रिलिम्नरी टेस्ट एंड स्टेज 2 एडवांस टेस्ट फॉर कांसर डेटेड इन सिंगल सेसर पहला तो पहले क्या होता था आफ लाइन प्र होता था लेकिन यहां पर इन्होंने क्या कहा है कम्प्यूटर बेस्ट टेस्ट होगा यानि कि आपका CBT-1 होने वाला है CBT-1 preliminary test आपका CBT-1 होगा और stage 2 का भी आपका CBT होगा क्यों क्योंकि उन्हों ने लिख रखा है देन इसके बाद single session की बात करते हैं यानि कि एक ही दिन आपका दोनों test हो जाएगा प्री होगा देन उसके बाद कुछ दिर का गयब देंगे दो से घाधाई गंटे का और उसके बाद आपका जो सेकेंड स्टेज का टेस्ट है स्टेज टू का टेस्ट है वो भी आपका हो जाएगा यहने कि स्टेज टू वही बच्चों का कापी चेक किया जाएगा उनहीं का मेरिट लिस्ट आएगा जिन्होंने स्टेज बन क्या किया होगा क्वालिफाई किया होगा अब देखिए, सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया है इन्होंने, stage 1 का इन्होंने दिया syllabus, ठीक है, stage 1 में mathematics के 20 question आएंगे, science के 20 रहेंगे, general awareness के 10 रहेंगे, अब मैं आपसे थोड़ा अपने experience के साफ़े डिसकस करना चाहूं, तो भाई, mathematics बहुत simple रहता है, लेकिन इसमें advanced math भी रहता है, बहुत simple, लेकिन algebra वगारा के प्रस्ने भी यहाँ पर रहते हैं, science में क्या है, physics और chemistry में रहता है, bio से कोई प्रस्न नहीं रहता, एक दो प्रस्न ऐसे कहीं से पूछ लिया, अलग से, acid से, acid के pH मान से, या कोई हमारी जो general basic bio science है, उससे एक दो प्रस्न पूछ लिया तो पूछ लिया, नहीं तो प्रस्न में कहां से पूछे जाते हैं, physics और chemistry से, physics में जैसे कि आपका lens हो गया, eye हो गया, retina हो गया, ठीक है, इसी तरीके से आपको क्या हो गया, जो measurement हो गया, उससे प्रस्न रहते हैं, तो आपको थोड़ा से ध्यान देना है, general awareness में क्या है, general awareness म mostly प्रस्न जो रहते हैं, वो static gk से रहते हैं, ठीक है, यानि कि कैसे रहते हैं, static gk से प्रस्न रहते हैं, कोई नदी कहां पर है, पहार कहां पर है, कुछ questions आपके current से रहते हैं, 2-3 current से रहते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं, पूरा history, polity, geography, ऐसा नहीं, static gk आपको थोड़ा से ध्यान देना जिसे कई निर्थ हो गया ठीक है कोई पहारी कहां पर है कोई नदी sos देखिन न可न की प्रतारओं कहां से है तो स्टेटिक पर आपको यहां पर ज्यादा फोकस करना है ठीक है यहां पर क्या होगा पचास पूछे जाएंगे और प्रते ही अनुपर क्या माइड है यानि कि 1 by 3 की माइनेस मार्किंग यहाँ पर भी है टोटल जो आपका पेपर होना है एक सो पचास नंबर का होना है अब अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर दिखी क्या है यहाँ पी दोने परसेंटेज लिख दिया कि आल केडियेट विच लिस देन 40 परसेंट इन जनरल क को और देन आपका OBC, SC, ST है तो 30% आपको जो है रिजर्ट क्रेगरी को इसमें लाना होगा यानि कि अगर मैं 150 का 40% निकालू तो 150 गुरते 40 पटे 100 ठीक है यानि कि जनरल को कम सकम 150 में 60 प्लस नंबर लाने होंगे क्वालिफाई करने के लिए और OBC यानि क्योंकि यहाँ पर कर दो तो 15 या 45, 45 प्लस मार्क्स आपको लाने होंगे यानि कि अगर आप इस से प्लस मार्क्स लाते हैं तो आप स्टेज 2 के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे ठीक है तो इस पे आपको थोड़ा मतलब ऐसी मेरत करनी है कि आप क्वालिफाई हो जाओ लेकिन पूरा फोकस आपको किस पर करना है इस टेश्ट लूपे देन इसके बाद क्या होगा देन इसके बाद आपका क्या होगा भाई एडवांस टेस्ट होगा देन इसके बाद आपका एडवांस टेस्ट होगा एडवांस टेस्ट में आपके 50 क्योश्चर रहेंगे किस से आपके जो ट्रेड ह चाहँ है थ्री मर्क्स की हाँ पर भी है यानि की यह भी पेपर ऊक्ताव50 नंबर का होना है और यहाँ पर भी कितने की नमबर की नमबर की निगेटीमारकिंग है अब इसमें आप जितरह स्कोर करोगे उसी चाहार.." पर आपकी मेरिट्व ini् विल भी प्रिपेर्ड आफ्टर स्टेज टू बेस्ट अपॉन दा स्कोर आप्टेंड इन स्टेज टू अन्ली यानि कि अब आप क्वालिफाई कर गए प्री प्रिलिम्री एक्जामिलेशन उसको आप भूल जाओ अब सारा जो मेरिट है सेलेक्शन का वह स्टेज टू के आध पर आपकी क्या बनेगी मेरिट बनेगी ठीक है देन इसके बाद आपका स्कील टेस्ट होगा क्या पर लिखा है दिन अबर आप टेस्ट इस्ट बिल डिपिंड अपन दर नमबर आप कैनिडेट क्वालिफाईंग इन दे स्टेज टू बट विल नाट इक्सिट देन फोर अधार पर इसके चक्कर मत पढ़ना अगर आपका नमबर बराबर हो जाता है तो उसके अधार पर भाई करें तो कैसे डिसाइड करें तब ये देखेगा किसने कम गलती है बहुत है जो है उसमें किसंने कम गलती के दूसको सेट्क कर लोग है और वह है किसने इस्टेज वन में हाइए है किया होगा कब की कंडिसन बता रहे हुए जब आपके इस कोर बराबर हो जाएंगे किसी धोव फ्र oh english है थीके भाई तो यही थी दोस्त अप्डेट बागिया फाउम आपके अपना सुरू हो चपए हैं सभी लोग जाके फाउम को अप्लाइ कर दीजिए में कर दोदेडू साथैं अगर आप फिटर के बश्य हैं और तो इससे लेक्टर जो हमारे Master Course है, Trade Theory के Core Master Course, ठीक है कोई भी एक्जाम के त्यार हेकरों, फुल से लेवस, तो आप जोइन करना चाहते हैं, तो हमारे अप्लिकेशन पर जोड़ सकते हैं, अप्लिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है भा से जोड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद.